आवाज़ उठाना चाहते हैं, उनको एक्सपोज करना चाहते हैं। लेकिन उन जाहिर सी बात है कि उन किसी के भी गले नहीं उतर रही ये बात, क्योंकि अगर उनके खिलाफ आवाज़ ही उठानी थी तो एक सीट से लड़ना चाहिए था। जैसे भगवंत मान एक सीट से लड़ रहा है, जरनैल सिंह एक सीट से लड़ रहा है, हिम्मत सिंह शेरगिल एक सीट से लड़ रहा है, मैं शीला जी के खिलाफ एक सीट से लड़ा था, तो ये किसी के गले नहीं उतर रही। कल सुबह मेरे पास कुछ लोग आए थे जो कैप्टन साहब के करीबी लोग हैं। उन्होंने बताया जी कहानी कुछ और ही है। कहानी ये है कि पिछले दस पंद्रह दिन के अंदर जरनैल सिंह का चुनाव, जरनैल सिंह जी हमारे कैंडिडेट हैं लंबी से, जो प्रकाश सिंह बादल के खिलाफ लड़ रहे हैं। अभी तक बादलों में और कैप्टन में अंडरस्टैंडिंग होती थी, बादल कैप्टन साहब के खिलाफ कमजोर कैंडिडेट खड़े करते थे, कैप्टन साहब बादलों की लीडरशिप के खिलाफ कमजोर कैंडिडेट, और दोनों एक दूसरे को जिताते थे। पहली बार एक ऐसी पार्टी आई है जो सीधे आंख में आंख डाल के टक्कर दे रही है इनको सबको। तो एक बादल के खिलाफ, बादलों के खिलाफ और मजीठिया के खिलाफ हमने अपनी टॉप लीडरशिप को खड़ा किया है कि इन लोगों को ना केवल सजा दिलाना जरूरी है, इनको पॉलिटिकली हराना भी जरूरी है। इनके अपवित्र पैर विधानसभा के अंदर नहीं पड़ने चाहिए। तो जरनैल सिंह जी को प्रकाश सिंह बादल जी के खिलाफ आम आदमी पार्टी ने टिकट दी थी। पिछले दस पंद्रह दिन की जो खबरें आ रही थी, जरनैल सिंह की बड़ी बड़ी नुक्कड़ सभाएं हो रही थी, रोड शो हुआ, अभी बहुत शानदार रोड शो हुआ, और पूरे के पूरे गांव जरनैल सिंह के साथ खड़े होते जा रहे थे। उधर प्रकाश सिंह बादल जी को जगह जगह विरोध का सामना करना पड़ रहा था और ये साफ होता जा रहा था कि प्रकाश सिंह बादल इस बार बुरी तरह से हारेंगे लंबी से और जरनैल सिंह जीतेंगे। अब प्रकाश सिंह बादल ने कैप्टन साहब को अप्रोच किया, उनसे निवेदन किया कि जी मैंने आपके दो महीने पहले सारे केस वापस लिए थे, आपको बचाया था, भ्रष्टाचार के जितने केस थे वो सारे वापस लिए थे, तो अब आप हमारी मदद करो। कैप्टन साहब तो तैयार ही हैं, दोनों का बड़ा रिश्ता है। तो कैप्टन साहब ने लंबी से चुनाव लड़ने का इसलिए ऐलान किया है ताकि वो एंटी बादल जो वोट है, जो सारी जरनैल सिंह को पड़ रही थी, उसको डिवाइड कर सके। कल एक अखबार के इंटरव्यू में भी कैप्टन साहब ने कहा भाई पटियाला से तो मैं लड़ने जीतने जा रहा हूं, और लंबी से मैं विरोध करने जा रहा हूं, मतलब लंबी से मैं जीतने नहीं जा रहा, वो कह रहे हैं, मैं खुद ही कह रहे हैं कि मैं हारने जा रहा हूं लंबी से, तो <laughs> पटियाले से जीतने जा रहा हूं और लंबी से हारने जा रहा हूं। तो बेसिकली तो लंबी से प्रकाश सिंह बादल को जिताने के लिए जा रहे हैं और पटियाले से खुद जीतना चाहते हैं। उनका कहना है मैं अन्याय पर, बादलों के अन्याय के खिलाफ अभी तक क्या कर रहे थे, पैंतीस साल हो गए अभी तक बादलों के अन्याय के खिलाफ नहीं लड़े। अगर आपको बादलों के अन्याय के खिलाफ इतना लड़ना ही था, या तो एक सीट से लड़ते, महीना दो महीना पहले कहते, चुनाव के दस दिन पहले अगर आप बोल रहे हैं कि मेरे को अचानक उनको अन्याय याद आ गया बादलों का, तो लग रहा है पूरी की पूरी दाल ही काली है। और ज्यादा दुख इस बात का है, पूरे punjab में आज एक ही माहौल है, बादलों को कौन हरा रहा है। लोगों के अंदर प्रिडोमिनेंटली ये चुनाव इस चीज के ऊपर है कि बादलों को हराना है जी, बादलों को हराना है जी, मजीठिया को हराना है, तोता सिंह को हराना है, कैरों को हराना है, ये पूरी फैमिली जिसने पूरे punjab को लूट लिया उनको हराना है। और आखिरी मौके पे जाके कैप्टन साहब ने दुश्मनों के साथ हाथ मिला लिया, पूरे punjab को धोखा दिया उन्होंने, punjab की पीठ में छुरा घोपा है उन्होंने, और punjab के लोगों से कैप्टन साहब को माफी मांगनी चाहिए। punjab इसके लिए कभी माफ नहीं कर सकता कैप्टन साहब। और स्पेशली वो चारों तरफ कह रहे हैं ये मेरा आखिरी चुनाव है। मैं कैप्टन साहब को कहना चाहता हूँ, आखिरी में तो ग्रेसफुल एग्जिट होनी चाहिए थी। आप इतनी बुरी तरह से बदनाम होके punjab के लोगों को धोखा देके राजनीति से संन्यास लेंगे, ये आपको शोभा नहीं देता। punjab के लिए जिंदगी, punjab के लोग जिंदगी भर इनको माफ नहीं करेंगे। दूसरी बात, मजीठिया ने, उसके पूरे गैंग ने, बादलों की सरकार ने पूरे punjab को नशे में डुबो दिया। केवल नशे नशे में नहीं डुबोया, पूरे punjab के अंदर जबरदस्त डर का माहौल है। डरे हुए हैं लोग बुरी तरह से, कहीं भी जाते हैं लोग कुछ भी बोलने में डर रहे हैं। ऐसे लगता है जैसे आजाद भारत के निवासी नहीं है लोग, कुछ भी कहने में डरते हैं लोग। मजीठिया नशा बेचता है, ये बात साफ है। उनका नाम कई इंटरनेशनल ड्रग डीलर्स के बयानों में आया। मजीठिया का नाम, विक्रमजीत सिंह मजीठिया का नाम चहल के स्टेटमेंट में आया, भोला के स्टेटमेंट में आया, और भी एक था, तीन लोग हैं जिनके जिन्होंने कहा था कि मजीठिया इन्वॉल्व है। आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी, इन लोगों को सजा दिलवाई जाएगी। जब हम ये बात मैं खुल के बड़े जोर शोर से जगह जगह ये बात बोलता हूं, लोगों को थोड़ा सा अचंभा होता है। लोग कहते हैं सर ऐसा हो सकता है कि मजीठिया जेल जाएगा, ऐसा पॉसिबल है? लोग आके मेरे से पूछते हैं सभा के बाद। आज मैं लोगों को कहना चाहता हूं, ग्यारह मार्च को नतीजे आएंगे, मोटे मोटे तौर पे बीस मार्च तक सरकार बन जाएगी। पंद्रह अप्रैल नोट कर ले सारे punjab के लोग, पंद्रह अप्रैल तक मजीठिया जेल में होगा।
केवल नशे नशे से मुक्ति नहीं मिलेगी punjab के लोगों को, इस डर से मुक्ति मिलेगी। लोग आजादी की चैन की सांस ले सकेंगे। ये बहुत बड़ी बात है। जिस तरह से पूरे punjab के लोगों ने इनको डरा रखा था, उस गुंडागर्दी से लोगों को चैन मिलेगा। तो आज punjab के लोग नोट कर लें, इस तारीख को पंद्रह अप्रैल तक मजीठिया जेल के अंदर होगा।
ਇਕੱਲਾ ਮਜੀਠੀਆ ਹੀ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਹੋਰ?
है जी,
ਇਕੱਲਾ ਮਜੀਠੀਆ ਹੀ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਹੋਰ ਵੀ ਕੋਈ?
बाकी भी होंगे, लेकिन मजीठिया एक सिंबल बन गया पूरी गुंडागर्दी का और पूरा इस नशे का। सारे जाएंगे, जैसे बादल हैं, बादलों के खिलाफ एस I T बिठाई जाएगी। जितना इन्होंने punjab को लूटा है बादलों ने, उस सारी लूट को रिकवर किया जाएगा। इनके जितने क्राइम है, इनकी जितनी दौलत है, एस I T बिठा के सारी जितना पैसा इन्होंने लूटा उसको ब्याज समेत, उसको जुर्माने समेत रिकवर करेंगे। और जितने इनके भ्रष्टाचार के केसेस हैं, इन लोगों को भी जेल भिजवाएंगे। आदेश प्रताप सिंह कैरों, तोता सिंह, कैप्टन साहब के स्विस बैंक के अकाउंट, इन सब चीजों को उस एस I T के दायरे के अंदर लाया जाएगा। ये सारे लोग भी अपने कुकर्मों की सजा भुगतेंगे। लेकिन आज मैं punjab के लोगों को कॉन्फिडेंस दिलाने के लिए एक डेट आपको बता रहा हूं कि पंद्रह अप्रैल तक मजीठिया जेल जाएगा। लोगों को अब डरने की जरूरत नहीं है, आप डरिए मत, आप बाहर निकलिए, हिम्मत करिए और सारे लोग मिलके एक बार साफ सुथरी सुच्ची ईमानदार सरकार को वोट, पार्टी को वोट।
मजीठिया के बाद कौन होगा दूसरा, कौन होगा मजीठिया के बाद?
सर, नवजोत सिंह सिद्धू जो कल कांग्रेस ज्वाइन किए हैं, आप इसको किस तरीके से देखते हैं? क्योंकि पहले ये लगातार बातें आ रही थी कि आम आदमी पार्टी जो है वो नवजोत सिंह सिद्धू ज्वाइन करे।
हाँ, वो उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, अब तो उनकी क्रेडिबिलिटी खत्म हो चुकी है।
केजरीवाल साहब शीला दीक्षित के बारे में बोलते थे जेल जाएगी करेंगी जब चुनाव आपने बताया, तो अब ये विक्रम मजीठिया की बात करें पंद्रह जी।
सर मैं आपको बताता हूँ, मैं क्लियर, हाँ मैं अब बता क्लियर कर देता हूँ। हमारी उनचास दिन की सरकार बनी, उनचास दिन में तीन एफ I R हमने शीला दीक्षित के खिलाफ कर दी थी उनचास दिन के अंदर, जल बोर्ड के मामलों में और कॉमनवेल्थ गेम्स के घोटालों के मामले में। उसके बाद एक साल तक राष्ट्रपति शासन रहा। जो तीनों एफ I R मैं करके गया था, मोदी सरकार ने आने के बाद उनको अलमारी में बंद कर दिया, ताला लगा दिया, चाबी मोदी ने अपने पास रख ली। जब हमारी दोबारा सरकार बनी, हमने फिर अलमारी खोली, फिर से जांच शुरू की। तीन महीने तक हम जांच की और केवल शीला दीक्षित नहीं, मुकेश अंबानी के खिलाफ भी एफ I R की थी बाय नेम। जब दोबारा तीन महीने सरकार बनी, मुकेश अंबानी के सी ई ओ वगैरह को सम्मन करना चालू कर दिया था। पहली बार भारत में हुआ होगा। आठ जून दो हज़ार पंद्रह को मोदी जी ने पैरामिलिट्री फोर्सेस भेज के हमारी एंटी करप्शन ब्रांच पे कब्जा कर लिया। तब से वो सारे केस मोदी जी के कब्जे में है। आठ जून के बाद उस पर क्या क्या कार्रवाई हुई ये मोदी जी आपको हिसाब दे सकते हैं, मैं हिसाब नहीं दे सकता।
ये भी कहा जा रहा है कि जरनैल सिंह जो वहाँ पर जो उम्मीदवार लंबी सी आपने खड़े किए हैं, पिछले दो तीन दिन की घटना ये है कि कहते हैं वो थोड़ा सा उसमें कैप्टन के आने से थोड़ा सा घबराए भी हैं और पार्टी फंड को लेकर जो वहाँ खर्चा जो है उसको लेकर भी आपसे मांग भी की है कि इतना उसके मुकाबले हमारा पार्टी का थोड़ा फंड भी प्रॉपर उनको नहीं मिल पा रहा, ये कहाँ तक सच है?
सर ये सारा फंड पार्टी के पास तो फंड है ही नहीं, मैं बार बार कह चुका हूँ। जितना भी पैसा आ रहा है लोगों से चंदा ले लेके, दस दस रुपए ले लेके, आपसे भी लेंगे सर सौ रुपए चंदा, सब लोगों से चंदा ले लेके पार्टी चल रही है। लोग चुनाव लड़ रहे हैं, मैं बार बार ये कह रहा हूँ, हम नहीं चुनाव लड़ रहे, लंबी के लोग चुनाव लड़ रहे हैं, लंबी के लोग घर घर जा रहे हैं, पूरे punjab के लोग घर घर जा रहे हैं, वो चुनाव लड़ रहे हैं।
केजरीवाल साहब,
अरविंद जी, ये नोटबंदी का असर तो नहीं आप कह रहे हैं कि आप चंदा है ही नहीं, पैसे ही नहीं है, नोटबंदी अच्छा, नोटबंदी के पहले भी नहीं थे?
हमारे पास तो पहले भी नहीं थे सर। हाँ, पहले भी नहीं थे, दिल्ली के चुनाव में भी नहीं थे।
केजरीवाल साहब
अरविंद जी,
केजरीवाल साहब वैसे तो केजरीवाल साहब वैसे तो जैसे आपने बोला, मान लेते हैं भी आपकी सरकार आ रही है, बाई चांस एक दो परसेंट ये कोई डाउट है, ये हंग आ गई तो फिर आप किसकी सपोर्ट लेकर सरकार बनाएंगे, कांग्रेस की या अकाली दल की, किसकी?
सर सौ से ज्यादा सीट आ रही है, उसमें सपोर्ट लेनी नहीं पड़ती, बाई चांस है ही नहीं सर, ऊपर वाला साथ है हमारे सर।
बाई चांस ना आए,
केजरीवाल सर, आप क्या सिद्धू को कोई खतरा मानते हैं?
नहीं सर, बिल्कुल।
अरविंद जी, रवनीत बिट्टू चुनाव लड़ रहे हैं।
मजीठिया को अंदर करने की डेट दे दी, क्या इस पंद्रह बीस दिन में आप कोई जांच कराएंगे कि उनका चक्के फूक?
नहीं सर, जांच के लिए आज तक उनकी इंटेरोगेशन नहीं हुई है। मैंने यही बताया ना, मैंने सारे रिकॉर्ड पढ़ने के बाद, सारा मामला समझने के बाद ये स्टेटमेंट दिया है, ऐसे ही हवा में स्टेटमेंट नहीं दिया। उनके खिलाफ एफ I R है, उन एक एफ I R है, स्टेटमेंट्स आ चुके हैं जिसके अंदर इंटरनेशनल ड्रग डीलर्स ने मजीठा का मजीठिया का नाम लिया है, विक्रमजीत सिंह मजीठिया का नाम लिया है। अभी तक उनसे जांच भी नहीं की, इंटेरोगेशन भी नहीं की गई।
सर जांच होगी और टाइम भी लगेगा, फिर कोर्ट में
तो सर जांच करने के लिए गिरफ्तार, सर जांच करने के लिए गिरफ्तार करेंगे ना, इंटेरोगेशन तो होती है। अभी तक तो सरकार ने इंटेरोगेशन करने के लिए भी उनको गिरफ्तार नहीं किया।
सर एफ I R कौन सी एफ I R कौन सी है बता रहे?
मैं नंबर बता दूंगा सर।
अरविंद जी, आप लगातार ये बात कहते हैं
पूरे punjab में मजीठिया को तो वैसे ही आम आदमी पार्टी ने बदनाम किया हुआ है।
सर आज आप मेरे साथ, मेरी आज पांच सभाएं हैं, वहां चलना। मैं जनता से एक चीज पूछता हूं, भाई punjab के अंदर नशा कौन फैला रहा है? सारे एक सुर में कहते हैं मजीठिया। सारे punjab के लोगों से आप पूछ लो। इसका मतलब हरसिमरत जी जो एक्चुअल सिचुएशन है उससे दूर है, उनको पता ही नहीं कि ग्राउंड पे चल क्या रहा है।
अरविंद जी, बादल जी आरोप लगा रहे हैं कि आप punjab का पानी दिल्ली ले जाना चाहते हैं। अगर आप
सर ये एग्रीमेंट किसने किया था?
कांग्रेस
कांग्रेस ने। और अब कह रहे हैं हम एग्रीमेंट के खिलाफ हैं। एक मिनट सर, इनका जवाब दे दें, ये बड़ा बार बार पूछते हैं लोग।
ये एग्रीमेंट किया कांग्रेस ने। जमीनों के अधिग्रहण का नोटिफिकेशन किसने किया था? बादल ने उन्नीस सौ अठहत्तर में। जब वो नोटिफिकेशन किया था, जमीनें अधिग्रहण की थी, लोग आरोप लगाते हैं कि बादलों को बदले में कुछ मिला था। क्या मिला था? गुड़गांव के अंदर जमीनें मिली थी उनके अपने नाम से। punjab के पानियों को बेच के बादलों ने अपने लिए गुड़गांव के अंदर जमीनें ली थी, ऐसे आरोप लगते हैं। जमीनें ली बादल। उसके बाद उन्नीस सौ बयासी के अंदर उसका शुभारंभ किसने किया था? वो चांदी का फावड़ा लेके कौन खड़ा था? तो करा तो तुम लोगों ने था। और अब अचानक पंद्रह साल के बाद, बीस साल के बाद तो हम इसके खिलाफ हैं। हमें तुम बेवकूफ हैं punjab के लोग, तुमने क्या समझ लिया? जिस तरफ राजनीति चलेगी तुम तुम डिसाइड करोगे। आम आदमी पार्टी जो कहती है वो करती है। पर एक ही चीज मैं कह सकता हूं कि punjab के किसी भी हक को मरने नहीं देंगे, किसी भी हालत में मरने नहीं देंगे। उसको बचाने के लिए कई स्तरों पे काम करना पड़ेगा, इसको राजनीति से ऊपर उठाना पड़ेगा कि चुनाव के पहले कुछ बोलो और उसके बाद कुछ करो, इससे बाहर निकालना पड़ेगा। आपको लीगल स्टेप्स भी उठाने पड़ेंगे, एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे स्टेप्स भी उठाने पड़ेंगे, विधानसभा के अंदर भी आपको कई कदम उठाने पड़ेंगे, कई सारे लेवल पे स्टेप्स उठाने पड़ेंगे punjab के पानियों को बचाने के लिए।
अरविंद जी, जैसे आपने अभी जरनैल सिंह जी की बात कही कि वो तो
अरविंद जी, आपको नोटिस जारी किया आज इलेक्शन
एक मिनट
जीत, जैसे आपने कहा कि जरनैल सिंह जी तो जीत रहे हैं तो इसलिए Badal ask captain to help them, तो ये रवनीत बिट्टू की क्या कहानी वो भी बता दें कि वो जलालाबाद की।
सर, वो तो दोनों की जलालाबाद में तो हवा ही और है, आप आपको पता ही है। अच्छा, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है।
मैं मैं हाँ जी, उसमें जो आप कहते हो ना पैसे ले लो, पार्टी में वोट डाल दो, इसको लेकर इलेक्शन कमीशन ने आपको नोटिस जारी कर दिया है।
हाँ, मैं ये कह रहा हूं जी, मैं ये कह रहा हूं कि पैसे, ये आप लोग सारे छाप देना कि पैसे अकाली दल से भी ले लो, पैसे बीजेपी से भी ले लो, पैसे कांग्रेस से भी ले लो, और ना देने आए तो उनके दफ्तर जाके ले लो। और अगर पांच हजार रुपए दे तो बोलो जी दस हजार रुपए लगेंगे, महंगाई हो गई है बहुत, और नए वाले नोट लेना। पैसे तीनों पार्टियों से लो, लेकिन वोट आम आदमी पार्टी को दो। इस स्टेटमेंट से इन लोगों को, सारी पार्टियों को तकलीफ हो रही है। वो ये कह रही है कि केजरीवाल को कहना चाहिए था कि जो पैसे दे उसी को वोट दो। मैं ये नहीं कह रहा, आई तो मैं बता रहा हूँ, एक मिनट मैं पूरा कर रहा हूँ।
तो इलेक्शन कमीशन ने
तकलीफ उनको इस बात से हो रही है, अगर मैं ये कह देता भाई जो पैसे दे उसी को वोट देना, तो ये सारे खुश थे, कोई मेरी शिकायत नहीं करता, वो कहते हैं हमारा ही आदमी है ये। मैं ये कह रहा हूँ पैसे उनसे लेके आओ और वोट हमें दो। ये ब्राइबरी नहीं है, कोर्ट का एक सेटल्ड केस है। मैं दिल्ली के चुनाव में भी कहता था, दिल्ली के चुनाव के बाद इन लोगों ने कोर्ट में मेरे खिलाफ शिकायत करी, कोर्ट का जजमेंट आ गया है कि केजरीवाल ब्राइबरी करवा नहीं रहा, ब्राइबरी खत्म कर रहा है। एक तरह से वो ये कह रहा है कि पैसे उनसे ले आओ, वोट मेरे को दे दो।
Kejriwal ji, technical विषय है जो आपने पानी की बात की, आपने कहा punjab के हक नहीं बनने देंगे, पर विषय तो है एस वाई एल नहर बनने का। आप क्या चाहते हैं आपकी जब सरकार बनेगी?
मैंने यही कहा ना सर।
नहीं, मैं, मैं, आप प्लीज, टेक्निकल विषय है, एस वाई एल बनेगी या नहीं बनेगी आपकी अगर सरकार बनेगी punjab में?
सर ये टेक्निकल विषय नहीं है, ये पॉलिटिकल विषय है। एक मिनट समझने की कोशिश कीजिए, ये पॉलिटिकल विषय है। आ, आज एक मिनट,
एक मिनट सुरेंद्र, एक मिनट रुकिए।
नहर नहर तो punjab की जमीन पे बननी है ना, पॉलिटिकल विषय है, पॉलिटिकल विषय है।
मेरी बात तो सुन।
जब भी तो punjab, जब जो आपने बताया जमीन का अधिग्रहण हुआ, एग्रीमेंट हुआ, पैसे दिए, ये सब पॉलिटिकल विषय, पॉलिटिकल सरकार तो होगी पॉलिटिकल।
सुरेंद्र जवाब दे दे।
एस वाई एल बनेगी या नहीं बनेगी, आपके सवाल हाँ या ना में।
वही मैं आपको जवाब दे रहा हूँ, आप सुन ही नहीं रहे। आप अपना प्रश्न ज्यादा अब, अब पूरा कर लो, अपना प्रश्न पूरा कर लो।
मेरा भी सवाल इसी के साथ है।
प्रश्न यह है कि एस वाई एल बनेगी जब आपकी सरकार आएगी या नहीं?
हाँ तो मैं जवाब दे रहा हूँ उसका।
जी।
एक एक करके लीजिएगा जी, एक एक करके सबके ले लीजिएगा सवाल।
हाँ बिल्कुल, ये टेक्निकल विषय नहीं है, ये पॉलिटिकल विषय है। आपको मेरा जवाब मंजूर हो या ना हो वो आपके
नहीं नहीं कोई नहीं, आप भी अधिकार है आपको कहने का, हमें भी सुनना।
सर सुरेंद्र एक मिनट रुक जाइए।
सो, मेरा जवाब आप सुन लीजिए, आपको पसंद आए या ना आए वो तो इस देश के अंदर सबकी वो है।
ठीक है, कोई बात नहीं,
आज केंद्र के अंदर बीजेपी की सरकार है, punjab में बीजेपी की सरकार है, हरियाणा में बीजेपी की सरकार है। अगर मोदी साहब चाहें तो पांच मिनट के अंदर तीनों सरकारों को बिठा के इसका समाधान निकाल सकते हैं। निकाल सकते हैं कि नहीं निकाल सकते? वो हरियाणा में जाके कुछ और बोलते हैं, केंद्र में जाके कुछ और बोलते हैं, punjab में जाके कुछ और बोलते हैं। इस तरह से समाधान नहीं निकल सकता। इस तरह से तो राजनीति हो सकती है, वो ही कर रहे हैं वो लोग, समाधान किसी ने नहीं करना। उसके पहले कांग्रेस की सरकारें थी तीनों जगह, उन्होंने भी समाधान नहीं करना था, उन्होंने भी राजनीति करनी थी।
सर आप क्या बोलते हैं, हाँ या ना है?
तो सर मैं बता तो रहा हूँ आपको, मेरी बा, बात सुन लीजिए आप।
जवाब तो आने दो ना, जवाब।
हमने ये सब नहीं करना, हमने इसका समाधान निकालना है। और समाधान हाँ या ना में नहीं होते। समाधान निकालने के लिए आपको, जैसे मैंने कहा, कई स्तरों के ऊपर आपको काम करना पड़ता है। punjab के पानियों का हक हम punjab के फेवर में ही रखेंगे, punjab के पानियों का हक मरने नहीं देंगे, बस।
लेकिन हरियाणा को पानी मिलेगा एस वाई एल के थ्रू या नहीं मिलेगा?
हाँ अजय।
हैं जी, मैंने यही कहा कि ये पॉलिटिकल इशू है, पॉलिटिकल लेवल पे ही डील होगा और हर स्तर के ऊपर काम करने की जरूरत है। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर हाँ या ना में इनके समाधान नहीं होते हैं। जिस तरह से बाकी सब
आप भी आप भी राजनीति कर रहे हैं।
अरे
केजरीवाल जी, डॉक्टर गांधी ने
हाँ त्रिलोचन जी,
यार ये कैमरे वाले
ਇੱਕ punjab ਫਰੰਟ ਬਣਾਇਆ, ਉਹਦੇ ਉਹ ਪੈਟਰਨ ਉਹ ਪਾਰਟੀ ਚੋਂ ਸਸਪੈਂਡਡ ਨੇ।
सर थोड़ा इधर कैमरा लगा रहने दो, आप साइड पे
ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਇੱਕ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਫਰੰਟ ਬਣਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਵੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਖੜੇ ਕੀਤੇ। ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਐਕਸਪੈਲ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ?
इसको एग्जामिन करेंगे सर, ये सीरियस मामला है, हम भी समझते हैं ये सीरियस मामला है। मैं गांधी जी से अपील ही कर सकता हूं कि इस टाइम punjab के Interests को मरने ना दे। एक ही पार्टी है, सारे लोगों को आम आदमी पार्टी से ही उम्मीद है, ना कांग्रेस से उम्मीद है, ना काली भाजपा से उम्मीद है। तो जब लोगों को इससे उम्मीद है, उनके कैंडिडेट उनको भी पता है वो जीत नहीं सकते, वो केवल वोट काटेंगे। तो ऐसे समय में जब एक तरह से इतिहास बन रहा है और जब सारे लोग punjab को बचाने में लगे हैं, वो अगर उसके खिलाफ काम करेंगे तो ये अच्छी बात नहीं है। मैं तो अपील कर सकता हूँ उनसे, कानूनी कार्रवाई बाद में देखेंगे फिर।
अरविंद अरविंद विजय सांपला ने इस्तीफा दे दिया, आप कैसे देख रहे हैं जी?
सर, ये सारों के बीच में हड़कंप मचा हुआ है, बीजेपी टूट रही है, कांग्रेस के अंदर सारे ही बिखर रहे हैं। कांग्रेस में पता नहीं मुख्यमंत्री कौन बनेगा, वो सिद्धू साहब बनेंगे, कैप्टन साहब बनेंगे, कौन मुख्यमंत्री बनना तो दोनों में से किसी ने नहीं है, लेकिन कैंडिडेट कौन है अभी लोगों लोगों को
आम आदमी पार्टी में कौन है जी सीएम कैंडिडेट?
सर वो टाइम आने में बताएंगे।
अरविंद एक अरविंद एक सवाल इधर से। यूजुअली जब मोदी के नाम पे बीजेपी राज्य सरकारों में चुनाव लड़ती थी तो आप कहते थे मोदी उस राज्य में प्रधानमंत्री तो बनने नहीं आए, मुख्यमंत्री तो बनने नहीं आए। कमोबेश वही हालात आपके punjab में है। मनीष सिसोदिया ने कहा, इसके बाद आपने कहा कि हम तो बनने से रहे, तो आखिर बनेगा कौन? मतलब कब कब आएगा सर, कब आएगा?
सर समय आने में बताएंगे आपको, सबसे पहले आप ही के चैनल को बताएंगे। Thank you so much, thank you.